है सब एक साक支持 के युणिटिं चली थी अपनी फोटो के चिनिट में से पहले वाली क्वाले पासमें हमने जब्लॉंस की डायार में जब ब्लॉंसकी नाम का सांटिस्ट था उसके द्वारा दिए प्लोरोसेंस लिखा था है फोस्पोरेंस थी है इस इसी इंटर्ण इस इस इंटर्सिस्टम ग्रोसिंग यह सारी इसका मतलब क्या होता है यह हम पढ़ेंगे आज कि क्लास में तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आज से जेबलोंस के डाइग्राम में जो तीन-चार वर्ट यूज हुए थे उसमें फर्ष्ट वर्ट था अपना फ्लोरो सेंस ठीक है फ्लोरो सेंस को हिंदे में बोला जाता है सफूर दिपति हिंदे में क्या बोले हैं इसको स सफूराइट को सब्सक्राइब क्या होती है इस पढाने के ऊपर हमने बाहर से क्या कि लाइट की रेडियेशन डाली है इस पढयार्ण में परजिण जो मोलीकूल थे उन मोलिकूल्स ने-स लायटाइटे राडियेशन और जोब किया है अब्जोब करने के अब्जोब करने के बाद में इस पदार्थ ये पदार्थ है वो विकिर्णों का परकास विकिर्णों का उंक्षजन करने लगता है यानि ये पदार्थ चमकने लगता है इस किरिया को सफुर देप्ती या फ्लोरोसेंट कहा जाता है और इसे जिन पदार्थों के द्वारा ये कि जब किसी पदार्थ के ऊपर प्रकास्वी किर्णों को डाला जाता है तो उस पदार्थ में से या वह पदार्थ परकास्वी किर्णों का उफ्रुजन करने लगता है यह घटना है करने वाले पदार्थ हो क्या कहलाएंगे जिन पदार्थों के द्वारा यह फ्लोरो सेंट या सब्सक्राइब पदार्थ कहेंगे अब दूसरा वड़ था फोस्पोरेंस उसमें भी होगा परकास्वी करेंगे लेकिन उसमें और इसमें डिफ्रेंस होता है वह पढ़ें यहां देखें कुई मोलेकिल्स था ए। उसमोलेकिल्स ने जिए क्या किया फ्रकास विकान में इसको ऐस्वक्षम इसको एक्सोचिट किया तो यह चलुक्त मोलेकिल्स ने जिन प्रजा को नहीं ग्रहन कर दो किया पंदार्थ उक्साइडःट ही इसकी है अस् чист्रेट में बोटोन की एनर्जी को लेकर कि हाई एनर्जी लेवल पर चले जाएंगे अब हाई एनर्जी लेवल पर प्राप्त करने के लिए क्या दरेगा कुछ समय बाद वापिस उंचूर जास्तर से वापिस नेवन उर्जास्तर पर आएगा यह अक्साइटेड मोलिकूल से वह जब वापिस अपनी नॉर्मल ग्राउंड स्टेट में आता है तो यह जिन विकेर्णों का इसने ऑस्वोशन किया था उन्हीं विकेर्णों का यह क्या करने लगता है यहां पर उप्सरचन करने लगता है यहां पर भोल रहने हैं इस में से यह आगरे यहां इस प्रसेस की दोरान यह प्राथ हमेंच बक्तावां दिखार दिखाए दिखाए यह इसे प्लोर्टों को हम व्लो जो सोफरो definis को करेंगी अब इन प्राथ के लक्षण क्या कह था है सफ़र दिब प्रार्त तो करेंगों क्या को देखें यहां पर क्या रह इसका मतलब कोई भी प्रकास विकिर्णों करेगा और शोर्शन करते ही ताइमने लगए जैसे इसके उपर रडियेशन डाली वैसे इस पड़ार्ट में से रडियेशन का उस्वर्जन होना सुरू हो जता है एक स्वार्ट करें से इस इप्रकास विकेर्णों करें एकुछ रडियेशन निकलें बेठा पदार्ट परकास विकेड़ों का उत्रजन करने लगत है सेकेंड ये प्रोसेस में क्या एगा कि पदार्थ के उपर यदि हम ये फ्लोरोसेंस की प्रोसेस तभी होगी जब पदार्थ है उसके उपर हम फैरा बेंगनिक चेतर या फिर वीजिबल रीजन से रेडियेशन डालें यानि पदार्थ के उपर यदि हम फैरा बेंगनिक चेतर और परकास की दर्शिक चेतर से विकेड़ों को डालते हैं तभी फ्लोरोसेंस होगा प्लोरोसेंस की प्लोरोसेंस की किरिया होती है वो पदार्थ की सोलिड श्टेट लिक्विड श्टेट और वेपर या फिर गेस श्टेट तीनों में से प्लोरोसेंस की घटना है वो सोलिड लिक्विड और वेपर इन तीनों में से किसी भी श्टेट में वो श्टेट है अब अब अधार्थ जब फ्लोरोसेंस श्टेट कर रहे है तो यह अलग अलग कलर की एडियेसंस को क्या करेगा उच्रजित करेगा यहां पे इसलिए बोलते हैं कि जो क्लोरोफिल होता है वो किस परकार कैसे रंग की विक्यर्णों का उच्रजन करता है तो अलग अलग और उसके लावा यूरेनियुम का काच्या वो हनेरं की प्रकास ना उसका उच्रजन करेगा उच्रजन करता है वो क्रीन क्लर की रइडियेक्शन का क्या करता है और दिखाय करते हैं इस प्रकार ने आपन सभी मिलेज़ए बीट्र बैट्स वाले वह कै रहेगी यह इसका यह सिफिया जो प्राफ्ट कि दोर विक्त्रम कहते अधिक्हां पराफ्ट हो तरी तो यह यह को अम्तला प्तियां विप्राफ्त को नखो जो कि फ्लॉरो सब्सक्राफ्त को दो अवाद abort utilized स्टीन की प्रोसेस में उनसे जो स्प्रेक्ट्रम बनता है और यह होता है यह हो जाएंगे इसमें प्रकास विक्रिणों का उस्टेज बंद कर दिया हातों आत इस पदार्थ में से सी समय कही होगा स्टार्थ में ब्रोस लोरो सेंस और फोस्फोरेंस में यहीं डिफेंस होगा तो प्रकास रोध को अठाते हैं और इस पदार्थ के ओपर डाले गई विकिर्णे हैं उनकी वेवलेंथ और इस पदार्थ में से अगया समन में यह रहेगा फ्लोर सेंस यार सफुर देप्टी और सफुर देप्टे पदार्थ उसके बाद नेक्ष देखें इस सेक्टी नमबर पर फोस्फोरेंस एक नमोल इस पदार्थ में सेकैंड्री पर्सेश होती है यह प्राइम्री परेश्वार्थ केंडर्थ और स्फुर देप्टी नमबर की रिज्टी घटना क्या हो जाएगी? secondary process के नाप से जानी रखिए अब हम पढ़ेंगे हां पर next next आई रहे हां पर फोस्पोरेंस पराटों को में पढ़ेंगे next कहेगा फोस्पोरेंस इस पर फोस्पोरेंस को हिंदी में क्या बोलते हैं पर्टी दिपती पर्टी दिपती और वे पदा आप पर्टी दिपती आप फोस्पोरेंस को शो करेंगे उन्हें क्या बोल देंगे फोस्पोरेंस पर्टी पर्टी दिपती या पर्टी दिपती अब होते हैं ने को यहां पर फोस्पोरेंस क्या होंगे सेब फोस्पोरेंस में इसमें क्या रेगा फोस्पोरेंस में यहां पर आएगा कि मालें जी सेंब भी प्रोसेस है क्या होगा पदार्थ के ऊपर अब रेडियेशन डालें। पदार्थ क्या गए कुछ टाइम लेगा पहले इन रेडियेशन को अच्छे दरीके से अशोचित करेगा इनकी एनरजी को कुछ समय बात कुछ टाइम लगाता ही जैसे तैन की पावर माइनस नो शेट एटेन की तो यहां पर आएगा कि पदार्थ के उपर रिडियेशन डेले हाथ हो उसने रेडियेशन का उस्रूषों करने के बाद उतने टाइम के बाद में वह पदार्थ है वो विक्रिणों काउस रजन करना प्रारभ करते हैं फिर मौनले जी हमने यहां से लायर सोर्स को अटा दिया इसे राडियाशन डालनी बंध तो इस बदार्थ में से हाथों हाथ विक्रिणों काउस बन नहीं होगा फिर लगाएगा जैनि परकास रोद को अठाने के कुछ सम प्रकास रोद को सब्सक्राइब को इसको अचाते ही यहां से बन वह घ्जिए जब कि लिए कुछ समय बाद इस प्रकास रोग को हटाने की कुछ समय बाद तक करने वाले पदार्थ के नाम से जाने जाते हैं उसके बाद में आती है इसके अंदर कि इसकी लक्षिन क्या क्या है फोस्फोरेंस के इसमें आएगा कि है पदार्थ की केवल सोलिड स्टेट में ही शू होती है पदार्थ की जबकि फ्लोरोसेंस क्या था पदार्थ की तीनों अवस्थां में पदर्शित हुई थी होती है जब कि फोस्पोरिंस के और पदार्थ की सोलिड श्टेट के दोड़ा परदर्शित किया जाएगा और इस पदिन पदार्थों पर रेडियेशन या विकेनिक दालते ही उस पदार्थ में से रेडियेशन का इमीशन या उत्रद नहीं होता है यानि कुछ समय बाद है उस पदार्थ में से रेडियेशन का इमीशन वस्टायते होगा फेकेंड दो होगी करेप्रिश्टिक थर्ड आएगा कि यदि किसी पदार्थ के उपा रहां वाइलेट लाइट की रेडियेशन या फिर अल्ट्रा वाइलेट की रेडियेशन डालें त प्रफॉर्ट वी इसके अंदर क्या आएगा फ्लोरो फॉस्फोर इंस पदार्थ होते हैं यहीं कई पदार्थ हो आपस मिक्स कर दिया रहे तो उस पदार्थ में से निकलने वाली जो विकिर्ण है वह अलग अलग रंग की हमें प्राप्ते हो सकते हैं कई सब्सक्राइब प दार्थ होगा इस लिए रियरियस्टन को शोड़ने से पहले और इन रियरियस्टन को शोय करने के बाद यहति इस पदार्थ के हम मैगनेटिक प्रापर्टी चेक करें है इसका डाय अलग वेक्ट केरें निया चैब करेंगे तो जब इस पदार्थ के उपर radiation नहीं डाले थी उस समय इसकी magnetic properties और dialectic constant और पदार्थ के उपर magnetic radiation डालने के बाद में जब इसने radiation commission किया सफुर देप्टे की खटना हुई उसके बाद में हम इसकी पदार्थ का magnetic moment या इसका dialectory constant चेक करें तो उन दोनों के माल में change हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है दोनों ही condition यहां पर बनेगा यह थे तर्फुर पदार्थ और पहले वाले थे सब फूर देप्दार्थ इन दोनों में difference लेकें तो भी चेंचार विसेचता है उसके बेस तक हम इन दोनों में difference होने के सकते हैं यह आपके जेब्लोंस की डाइग्राम में जो हमने यूज किये थे फोस्फोरेंस और फ्लोरोसेंस दोनों वर्ड उसके बाद में हम नेक्ष्ट देखेंगे हाँ पर जो लिखेंगे ना हमने इंटर सिस्टम फ्रोशिंग वाला और एक था यहां पर इंटर्नल इसमें हमने लिखा था इस परकार से इसको शो किया था यहनी जब कोई भी एकट्रों से वह एक स्टेट से दूसरी स्टेट में आता, यदि वह वी कुछ ॅधियों क्रख़कुण काक खंग है तब हम बोलेगे कि वह एक रडीकलर सेस है यह दो दूसरी स्टैट में यहां पर वेश्झन और एक होगा यहां पर फ्लोरोसेंस रो फोस्टाव केंदर फोस्टावक रहा थे दोकी दोड़ं करें दोने कंदिशन बाहर निकल थे ला तो नो रिकर निकल ड़ें तब ऊस्को कहा बोलेंगे असां मोलेकूल्स 20-25 सबस्क्राइबण सब्सक्राइब करें एक Nem zasad ते वहां पर दो परकार के थी पर्थम से ग्राउंड से सिंगलेट में और पर्थम टिप्लेट से ग्राउंड स्टेट की सिंगलेट आए तो दो इस प्रोसेस थी जो की फोस्पोरेंस और के माढ़िम से बहां पर हो रहेती है बुस्य करेंके बाद है नोам लेटेटीव प्रॉसेश्स इस हाँह शिस्टां कंवर्जन और इसदो कांवर्जन फ्रोसंस एलम गिस्तों रीडियस्य tutte कि लोन्म oh i i t do इन्हीं में नाम रखेगा इसका क्णों यरी टी प्रोक्रस केश्या कि अंदिमें नाम रहेगा इसका ऐविकरनी परक्रम लोन्म रेडियेटी प्रोक्रम क्या बोलें है ऍैब यम्हें परक्राम कम बने मतलब है कि जब कोई बी लेप्रोंट कर दूसरी स्टेट में आए तो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में आते समय यदि वो इलेक्ट्रोन रेडियेशन का उत्रुज़न नहीं करे तो अपनी वो उर्जा किसकी माध्यम से उत्रुज़न करेगा किसके रूप में उत्रुज़न करेगा तो हम कहेंगे यदि एलेक्ट्र तो मिन थो बीविटी प्रोशेस निपन निकाल है तब क्या बोलेंगे इसे दो टाइप थे लिए को था इंटर्नल के और एक था यहां पर इंटरसिस्टम और इन दोनों में ही क्या होता है नोगे टीटिव प्रोशेस होता है यानि हव under August एकष्ट्रा ईनर्जी वो रिधेशन के रूप में रिलीच ना को करके रूप में या उस्मा के रूप में यहां के रिलीच होती हैं और इंटर इन्टर सिश्टम क्रोंस क्या ही है जो पलर पेसमी नद एक हाल कि इंतरनल टोओ है इंटर्णल कंवर्जन इंडियम बोलेंगें इसको आंतरिक परिभाटन बोलेंगे इंटर्णल कंवर्जन में देखें आप क्या रहीज़ेंगा कि इसमें आएगा कि ये ग्राओंस से किसमें आए हैं फर्ष्ट क्रौं स्ट देट में आता है और शाक अपनी अफ्षेंड्क पेनकालता है यह रहाने का है साथमर्झे का मतलब है सेम स्टेट से सेम स्टेट में आजा सिंगलेट से सिंगलेट में आना क्या गया इंटर्नर में और यह एदि अबहलेसरे एंटर्नल अपनी लो इनर्जी वाली इनकी इनर्जी थी इनर्जी लो थी उसी इनर्जी वाले स्टेट में आता है तो वहाँ प्रोसेस क्या करनाएगी इस प्रोसेस में मॉलेकूल से रेपन अबने अक्ष्टरा इनर्जी को हीट के रूप में उस्ट्रजित करता है किसी प्रकार से लाध मैं इनके लिए लाप बाख दो कोई एक को सी अवस्था आंपर इंस सिंग्लेट अवस्था है जबकि इनकी लिए 2S प्लस वन्याजन पिन मारे टी लिए 3 का मतलब एक फैंद तो सिंग्लेट में लौ इनर्जी वाले सिम्मयट में जाना क्या होता है इंटनल के नाम जाता है के यह पूज़ेंगे आपके इंटनल कंवर्जन से सबसेट में आद अब सेक्ट फूर्जेस थे आपकी इंटनल कंवर्जन के बाद में इंटर सिस्टम क्रोसिंग इंटर सिस्टम क्रोसिंग अंदर दंतर विनिमे के नाम से जानते हैं इसको सोट में लिखते हैं आई कि एक पर इस टू में या फिर एस वन में अपने मतलब नहीं है यह से यह से वह टीवर में बदे इस सिंग्लेट स्टेट है उसकी सिंग्लेट की एनरजी फस्ट्रिक्लेट से हाई बनते है जैब लोंस की डैगराम में बता है यहां से मॉलिकुल से यहां आ गया यह प्रोसिस क्या कराती है आइस ईंटर सिस्टम करा लाई फॉस्ट बोल दें यहां पर स्पिन मल्टिप्लिषिटी क्या अपनी वन है यहांने कि इलेक्ट्रों से से वह सिंगलेट से आया है इसमें कि इन से यहां यहां से यहां आएगा तो उसकी जो स्पिन स्टेट होती है वो जाएगी देजर में ती स्टरी यहां से यहां आएगा तब व्योन इस अपने एक्ष्टा से के रूप में रिलिच करेगा यहां बोलोगे अब T1 से एलेक्ट्रोन आ गया S0 में यानि यह भी सिंग्लेट स्टेट है लेकिन गाउंड स्टेट की है इसको हम बोह दें कि इसकी 2S plus 1 क्या है स्टेट से अपनी दूसरी स्पिन वाले स्टेट में यह भी क्या कराएगी इंटर सिस्टम कराएगी लेकिन इसको अनाम करेंगे कि सेक्ट तो यहां पर अक्ष्ट्राइनर्जी हीत के रूप में बाहर निकल जाती है कि इंटर सिस्टम हों गया यह मैं यहां से डिफ्रेंट सिंगे काई जा छाइए अँट्रिक स्क्रांव के रूप में आप देखिए आप एक फोर्मूला थे यानि पदार्थ करता क्या है वह किसी भी पदार्थ में दो यह नर्जी लेवल से हैं यहां पर लेक्टोन पर जेंट हैं जो दोनों इलेक्तों क्या हैं इस प्रकार से एक स्टेट में तब हम क्या रखेंगे कि हां से क्या है इसका यह पहले लेक्ट्रों का क्या है प्लस हाफ है और दूसरी लेक्ट्रों कर स्पिन क्या प्लस वन रखेंगे तो क्या है एगा अब हमने क्या किया इस प्रकार से यह पदार्त है इस पदार्त को हमने क्या क्या रडियेशन डालेंगे तो यह पदार्त हीट का क्या करेंगा क्या क्या प्रचम करें करें यह सब्सक्राइब एक पांट ऐसे इस रेडियेशन से एनर्जी वर्वित्स ने को और फिकी तो यहीं बंगे जैने दूसरी का स्पीन होसकता है चेंच होगे इस परकार से बन जाये और दूसरे का भी को सकता है स्पीन जेंज हो जाए यहां पर सेंज नहीं हो ना एक इस स्पीन में था सेंजने चब्लाइए सबीज़िक़ क्या थे यहां पर प्लस आगे दोनों लेफ़नों स्पिन सेम है तो टोटल केपिटल एस क्या है एस वन प्लस एस तू प्लस बनेगा स्पिन मुल्टेप्रिसिटी टू एस प्लस बन चैक है तो दो को एक से बुणा क्या एस की जरीक रखें नहीं दो रहें तीन यहनि ट्रीपलेट्ट म प्लस प्लस में प्लस में प्लस में माइनस हाफ करेंगी तो यह माइनस में आ देगी पूरी वेल्यू जीरू आजेगा कैन चलोगे तो एस प्लस बन में जीरू रखेंगे तो आएगा एक का मतलब स्टेट के सिंगलेट स्टेट है अब दो परकार से चेंज हो सकते हैं सभी पदार्थों के लिए जन्रल है कि पदार्थ है जो पहले से पहले से सिंगलेट स्टेट में था तो यह रिडिशन का जो सकता है इस प्लोरोसेंस और फोसफोरेंस ठीक है आज के लिए इतना ही इसके बार इसका नेक्स्ट पार्ट हो हम कलगी क्लास में गई झाल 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 झाल